बहुत दिन हो गए हमें बात किये हुए पर अभी यहां कुछ हो रहा है मुझे पता चला है और तुम्हें इसके लिए टाइम निकालना ही होगा तुम्हें अपने म्यूसियम के पिजनस को चालू रखने के लिए कुछ बड़ा करना ही होगा और यहां इस आइसलेंड में कुछ बड़ा हो रहा है बहुत ही बड़ा मेरे बहुत से दोस्त और मेरा बेटा इसी आइसलेंड में लगे हुए हैं अगर किसी ने उसे मार दिया तो ये एक बहुत बड़ी बात होगी इस सिटी के लिए ठीक है तुम मुझे साम को मिलो डॉक पे मुझे लगता है तुम्हें मॉनस्टर हंटिंग में मज़ा आएगा हाँ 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 तरा नेरम आइसलेंड जहां लोगों ने खुद की कबर खुद ही खो दी कितनी डराओनी जगह मेरे साथ रहो यहाँ चारली का डर नहीं और भी है कितनी डराओनी डराओनी बाते करता है ये आदमी बोलो दादा अब क्या करूँ मैं पहाड की चोटी में एक ट्रेन सेड है कुछ समय पहले वहाँ चारली ने एक ट्रेन ऑपरेटर को मारा था मुझे लगता है उस ट्रेन का इंजन वही होगा अगर तुमने उस इंजन को हासिल किया तो ये हमारे चरनी के लिए काफी मददगार साबित होगा मेरे साथ रहो हम ज़्यादा देर तक ऐसे बाहर नहीं रह पाएंगे आओ मेरे पीछे ऐनके पीछे जाओंगा पता नहीं मुझे कहा लेकर जाएंगे पर जहां भी लेकर जाएंगे मुझे चार्ली को टिपकाना ही होगा धोके दादा आप बताईए ये मुझे कहा लेकर आगे एक तत्मसान सी घर दिखाई दे रही है ट्रेन की पट्री आखिर यहां क्या है बताईए ये रूम बंद है फिकर मत करो हम रास्ता निकाल लेंगे वहां एक छोटा घर है जाओ उसमें की हो सकती है मैंने मैप में लोकेशन माग कर दिया है जाओ जाकर देखो वहां की है या नहीं ध्यान से जाना यहां बहुत खतरनाक जगह है ओके दादा मैप चेक कर लो ओके ये निकाली मैप ये है हम और ये रही मार्क ओके एक छोटी सी घर दिखाई दे रही है बिल्कुल मेरे दाई तरफ ये रही बिल्कुल जाओंगा सीधे पता नहीं उस घर में मुझे क्या मिलेगी पर जो भी मिले मुझे चाभी मिलनी चाहिए तो ये रहा घर के अंदर जाने का रास्ता खोलू दरवाजा हे हे कुल गई हे ये क्या चाभी मिल चुकी है मुझे इंवेंटरी में क्या है एक चाभी हर इस घर में क्या है बताओ मुझे कोई जरूरी सामान कुछ भी नहीं खैर छोड़ो चलो दादा के पास जाओंगा दाड़ा भागा जाओंगा हर दादा मेरे सामने है बिल्कुल ये रहे दादा ये लो मैने चाभी लाया ये खुई ना बात ये रही जिसके बारे में मैंने कहा था पर थोड़ी पुरानी है बाबा आदम जमाने की है पर अच्छी है मैं ट्रेन को बाहर से चास्ता हूँ और तुम अंदर जाकर पता करो कि ट्रेन चलने लायक है या ये भी बाबा आदम जमाने की तरह मर चुकी है जाओ टाइम बरबाद मत करो टाइम की कमी है जाओ जल्दी करो इसे ओके दादा मैं जाता हूँ ट्रेन के अंदर पता नहीं क्या है इसके अंदर शे आगे ट्रेन के अंदर बताओ यह क्या है ओके यह ट्रेन के अपग्रेड्स हैं समय आने पर खरेंगे होर शे गन मिली है चलाओ भला ये लो काफी सांदार होके अब बताएए ये कौन है डराते हो पागल कही के दादा भोल कर आनी चाहिए न वेल ट्रेन बाहर से बाबा आदम हो गई है पर ये चलाने लायक है और इस पे जो गन लगी हुई है क्या बताओं वो हमारे जर्मी में चार चाद लगा देगी हाँ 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 हम उस चारली को इस गन से सबक सिखाएंगे उसके समझने से पहले क्या तुम तयार हो मेरे हीरो बढ़ने के लिए आगे हाँ मैं भला क्यों पीछे रहूं ओके तो ये है ट्रेन के कंट्रोल बीच वाली आगे और ये ब्रेक और ये पीछे आगे रुक चाओं आगे दिवार ये आगाज है चारली हम आ रहे हैं एक तो मैंने दिवार तोड़ी और इसे हसने की पड़ी है चलो आगे पता नहीं क्या होगा हमारा ओके ये ट्रेन अपनी मंजिल पर या रही है ये आवाज गया है चारली इस कमिंग आओ गंसम भालो वो रहा सैतान मारो उसे गंसे ये क्या ये तो कोई मकडी लगता है पर ये क्या ये तो गाधा ट्रेन है काफी हमला खरोगा बच कर जा ये दादा है हसने दादा को मारा कोई ट्रेन रोका मैंने कहा ट्रेन है भाग था किदर है रोक जा भाग गया दादा मैं अभी आया पता नहीं क्या हुआ होगा इनके साथ कहा गय आप यही कही थे यहे पड़े हुए खतरनाक मेरा मरना योही बेकार नहीं होना चाहिए मैंने सोचा था कि हम उसे पुराने दिनों की तरह लड़ पाएंगे बिल्कुल आसानी से मैंने जो सोचा था उससे ज़्यादा तुम्हें करना है और इसे समझाने के लिए मेरे पास टाइम नहीं है जाओ अंडी को ढूंडो मेरे बेटी को ढूंडो जाओ दादा उठो लगता है दादा टपक गए चारली मैं तुझे नहीं छोड़ूँगा फिलाल मुझे यहां से भागनी होगी ट्रेन के अंदर जाओंगा यह रही ट्रेन यह आगया ट्रेन के अंदर आगे बढ़ो ऐ दादा मैं आपके लिए काम करूंगा जड़ जाओंगा आगे दादा का मरना यहीं फाल तो नहीं होगा मैं दादा के लिए लड़ जाओंगा ओके दोस्तों आगे जाता हूँ पता नहीं क्या होने वाली है ये चारली काफी खतरनाक है आधा ट्रेन और आधा मकडी मैंने ऐसा जीव पहली बार देखा काफी धरावना है और काफी ताकत वैं एक मिनिट ये क्या है रोको ट्रेन यहां मुझे एक कैम्प फायर दिख रही है पता नहीं यहां क्या होने वाला है बाक्स के अंदर कुछ नहीं जरूरी सामाने लूँगा और इधर क्या है बताओ भला यहां कुछ भी नहीं ओके दोस्तों काफी तेज आग है ये क्या ये ले क्या है भला दिखाओ इन्वेंटरी स्क्रैप्स ओके सायद इससे कुछ होने वाली है और भी सामाने चाहिए होगी क्या है अधर ओके यहां कुछ नहीं जयदा देर नहीं रुक पाऊंगा ट्रेइन के अंन्दर जानी होगी है दोस्तों याद आयो स्क्रैप्स से कुछ होता है हम स्क्रैप्स से ट्रेन अप्ग्रेड कर सकते है ओके फिल्हाल मैं हेल्थ बढ़ा लू यह हुई ना बात ओके मन्दल की और आगे बढ़ो ट्रेन यू चलेगी और हम आगे जाएंगे चारली मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं मैं आ रहा हूँ तो दोस्तों आप सभी इस वीडियो को लाइक करिएगा मैं आप सभी के लिए ऐसे वीडियो लाता रहूंगा झाल